दिन गए बीत सुख के, दिन गए बीत सुख के, पड़ गई लीके स्मृति की मना पटल पे, अब कवन उपाय मिटाऊं जतन कर हारी, दिन गए बीत सुख के।
वाह।
अंतरा आते आते तक मैं I was crying, मैं फूट के रो रही थी। आ, दीदी ने एकदम से कहा उठाओ बाजा रखो। एंड अब इसको शायद मेडिकल टर्मिनोलॉजी में आप कह सकते हैं कि it was a breakdown या आउटबर्स्ट था, what ever, but मैंने रखा। डेढ़ दो हफ्ते बाद मेरे पास फ़ोन आया दूरदर्शन लखनऊ से कि हमने तो सोचा था कि आप शादी हो गई, वो भी आई ए एस अफसर से, गाना बजाना बंद कर चुकी होंगी, दूरदर्शन कॉन्सर्ट कर रहा है नेशनल, गाएंगी? मैंने कहा भाई मैं बिहारी आर्टिस्ट हूँ, दूरदर्शन रेडियो आप लोगों ने बुलाना बंद कर दिया है, सोच के कि साहब से ब्याह गए, हमने कहा मना किया है, बिल्कुल गाएंगे। तो मैं गई तीन दिन पहले, उस ज़माने में रिहर्सल होती थी पहले। मैं जब गई तो जब रिहर्सल हुई, बीच में चाय पीने लगे तो प्रोड्यूसर ने बताया कि आपके पिताजी आए थे।
आप रोई क्यों थी?
एक जो चीज़ आपकी तबीयत में जज्ब हो जाती नीलेश, जैसे खाना पीना, सोना जागना, गाना तो मेरे लिए सिंस चाइल्डहुड वही था, उसको एक विराम मिल गया था।
सांस लेने जैसा था।
And life had taken a very beautiful turn, but that was not happening.
Right
जैसे मैं गा रही थी, मतलब music वाज फॉर मी, सिर्फ गा नहीं रही थी, पूरे टाइम तो सुनती थी, पूरे टाइम सुनना, पूरे टाइम गाना। एंड एक अलग परिवेश में जाने के बाद जहाँ पे चार चार पाँच पाँच नौकर चाकर अर्दली, हमेशा पता चला जब एस डी एम है तो पता चला कि वो मुकदमा किसी न किसी को खेत में छुरा मार दिया तो उसकी पेशी हो रही है, तो you know घर पे अदालत लग रही है उसकी, जब एस डी एम तो उस समय रखती थी, तो वो रस्सी पकड़ के आ रहा हो, क्या गाना बजाना।
राइट।
बिजली चली गई, बिजली वहाँ पे उस समय जनरेटर वगैरह की सुविधा नहीं थी, तहसील हेडक्वार्टर में हम रहते थे, तो हाई वोल्टेज आया तो फ्रिज फूक गया, उसकी फिर आप चीज़ों में लग रहे, बच्चे के लिए दूध गर्म नहीं है तो फिर वहाँ जा रहे हैं, पानी नहीं आ रहा है तो कुएं से ला रहे। Struggles and expectations and life took a different turn. और मुझे वाकई लगा कि एक्चुअली ठीक है, वो एक फेज़ था, अब ये दूसरा फेज़ है। और ये मैं आपको जो बता रही हूँ, मेरी शादी को चार पाँच साल, चार साल हो गए थे, साढ़े चार साल की बात है। एंड ये क्यों ये गाना चुना और क्यों मैंने गाया और कैसे उसके बाद ये मेरी बहन ने मेरे पिता से बोला, एंड ये मेरे ये बात तो मुझे बहुत बाद में पता चला that my sister told my father. लेकिन प्रोड्यूसर ने उसी दिन कहा था कि आपके फादर आए थे, हमने मैंने घर में बोला पापा आप क्यों गए वहाँ पर, बोले <laughs> तो you know पापा ने कहा अरे नहीं सच में तुम क्यों नहीं गा रही हो। पापा ने कहा पापा ये लोग बुलाते नहीं हम कि हमको, ये सोचते हैं कि कोई, और ये बात again that's that's again मतलब ये मैं कहूँगी कि उसका हमारा एक एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी था uh, कि शादी होने के बाद कहीं ना कहीं लोगों को लगा कि I have become unapproachable, इनसे अब कौन बात करे, कैसे जाए।
हम्म,
और उस ज़माने में मोबाइल्स तो होते नहीं थे, इनसे फ़ोन करने के लिए पहले अफसर से बात करना पड़ेगा या फिर हस्बैंड से इजाज़त लेनी पड़ेगी और फिर वो तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा या शायद अब ये नहीं गाएंगी।
राइट, उनको अच्छा लगेगा नहीं लगेगा जी।
लोगों ने अपने आप निर्णय ले लिया।
हम्म हम्म, मान लिया कि शादी के बाद ये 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 जो आपने बहुत अच्छी इस पर टच किया है कि ये जो आ, मैं लड़कियों को अक्सर अप, जो एक कहानी लिखी थी मैंने आ, अपने सीज़न वन में सुनाई थी, उसका नाम था सारे गा मा पा।
हाँ
तो उसमें जब लड़की विदाई के बाद घर में दाखिल होती है तो वो पहले शब्द जो सुनती है वो हस्बैंड की आवाज़ है, वो नौकर से कह रहा है कि हारमोनियम स्टोर में रख दो।
आह,
और आ, आ, उसके बाद रोज़ वो स्टोर में जाती है और सामने हारमोनियम रखा होता है छः कदम दूर, और वो छः कदम का फासला नहीं तय कर पाती है, और किस तरह से वो आ, एक तरकीबें करती है संगीत दोबारा सीखने के लिए।
सीखने के लिए,
ये जब दो हज़ार बारह में शायद मैंने लिखी थी कहानी और अपने फर्स्ट सीज़न में सुनाई थी, उसके बाद मुझे न जाने कितने लोगों के मैसेज आए, इंक्लूडिंग मेरे पर्सनल फ्रेंड्स के, लड़कियों के, और उन्होंने कहा कि ये तुमको कैसे पता कहानी, ये तो मेरी माँ की कहानी है
क्योंकि मेरी कहानी है। हाँ बिल्कुल,
ये तो। तो ये जो ये giving up after after marriage, and ये तो रोज़ की सच्चाई है हिंदुस्तान की कि जो चीज़ें हम मंडली में राइटर्स कितने हैं हमारे, जो ज़्यादातर राइटर्स राइटर्स नहीं थे, प्रोफेशनल राइटर्स नहीं है, उनकी शादी हो गई, शौक़ था जो गिव अप कर दिया, सुनते रहे सुनते रहे तो लगा अरे एक कसक भी हुई, हम भी लिखते हैं, किसी दिन चोरी से एक मेल भेज दी, वो हमने।
right, इस हाँ हाँ बिल्कुल, शौक था जो कि बिल्कुल। राइट,
ये जो तकलीफ है, अंडरलाइंग तकलीफ हर औसत हिंदुस्तानी औरत की, आ, कितना बड़ा कड़वा सच है ना देश का।
हम्म। इसमें एक चीज़ बस मैं ज़रूर क्लियर करना चाहूँगी, जो आपने कहानी बताई उसमें हस्बैंड कहता है बाजा रखो, मेरे हस्बैंड उल्टे थे, बाजा निकालो, लेकिन नहीं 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 ये भी तब भी औरत की, औरत बड़ी ऐसी चीज़ भगवान ने बनाई है, जब जिसकी होती है तो पूरी तरह हो जाती है।
जी हाँ हाँ नहीं जी जी राइट राइट
आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? तभी आप देखते हो कि जब वो बहती है तो बह जाती है, इसीलिए इसीलिए बैलेंस बहुत कम मिलता है, क्योंकि वो माँ है तो पूरी तरह माँ होती है।
जी जी
लेकिन आ, मेरे लिए ये सोचना, ये हमेशा कहते थे कि आज कुछ सुनाओ, तुमने गाया नहीं, बल्कि मुझको एक बात कहते थे, तुम टिपिकल टिपिकल हाउस वाइफ हो जा रही हो। <laughs> मुझे लगता था कि मैं क्या जवाब दूं।
जी
ये अनायास खुद होता है, औरत अपने खुद अपने खुद की जिम्मेदारियों के कैद हो जाती है, वो कोई कहता नहीं।
हम्म जिम्मेदारियों का जी जी
और मैं हमेशा इस बात की एक मेटाफोरिकली हमेशा बोलती हूँ इस बात को कि जैसे आ, कई परिंदे होते हैं जिन्हें वो उसी मुंडेर पे आते हैं, दुनिया भर में उड़ के फिर उसी मुंडेर पे आते हैं,
हम्म बिल्कुल।
कैद कर देंगे तो ऐसा उड़ेंगे लौटेंगे नहीं,
हम्म वाह
तो वापस वहीं पर आना चाहते हैं। मुझे लगता था कि जितना ही कहते थे आज अच्छा मेरे लिए कोई कोई गज़ल आज सुनाओ, आज मेरे लिए कोई गज़ल हो जाए, तो शाम को अक्सर बाजा मैं निकाल करके इन्हें सुनाती थी।
हम्म
के पेड़ जनी काटी ओ बाबा, निमिया पे चिरैया के बसेर, बलैया ले ऊं बीरन की। बाबा निमिया के पेड़ जनी काटी ओ बाबा, निमिया पे चिरैया के बसेर, बलैया ले ऊं बीरन की।
बाबा ये निमिया का जो पेड़ है नीम का, इस पे चिड़ियों का बसेरा है, इसे मत काटना। मैं जा रही हूँ अपने भाई की बलैया लेती हुई जा रही हूँ, घर से विदा हो रही हूँ।
अरे बाबा सगरी चिरैया उड़ी जई है, बाबा सगरी चिरैया उड़ी जई है, अरे रही जई है निमिया केर, बलैया ले बीरन की।
वाह
बाबा निमिया के पेड़ जनी काटी ओ बाबा, निमिया पे चिरैया के बसेर, बलैया ले बीरन की।
आगे कहती है,
जी
बाबा सगरी बिटैया घर जई है, बाबा सगरी बिटैया घर जई है, हाय अरे रही जई है माई अकेर, बलैया ले बीरन की। बाबा निमिया के पेड़ जनी काटियो बाबा, निमिया पे चिड़ैया के बसेर, बलैया ले बीरन की। मोरे भैया की मोरे
वाह
बीरन की।
वाह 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 वाह। अम, आपने कहा आपकी आपकी शादी का आपने जिक्र किया और आपकी शादी, आपके पति अवनीश अवस्थी जी हैं जो आई ए एस अधिकारी हैं, बहुत अलग दुनिया से हैं, जैसा आपने कहा उनका संगीत से कोई लेना देना नहीं था।
जी।
अम, और एक ऑफिसर की पत्नी होने के कारण आप जगह जगह गईं, जगह जगह ज़िलों में गईं, और गवर्नेंस का जो पक्ष होता है वहाँ पे लोग मदद के लिए आते होंगे, और आप तो वो वो एक जो खिड़की खुली उससे आप पर किस तरह का असर पड़ा?
बिल्कुल। अवनीश और हमारी जब शादी तय हुई तो हम लोग के परिवार जानते थे एक दूसरे को, इनके पेरेंट्स कानपुर के, हमारी मौसी और इनकी बगल बगल का घर था।
जी जी
तो जब इनसे मुलाकात हुई, इन्होंने हमसे एक बात कही कि माँ ने, ये तो बड़ा मज़ेदार वाक़या है, मम्मी ने जैसा होता है वो जो एक्चुअली आप हंसेंगे, वो जो फिल्मी सीन होता है कि भाई ट्रे लेके लड़की दाखिल होती है, वो मेरे साथ हुआ था।
जी
हाँ, तो मम्मी ने कहा कि भाई तुम आना, और मैंने, मुझे याद है सफ़ेद रंग की चंदेरी साड़ी पहनी थी, और मम्मी ने बहुत कहा सफ़ेद रंग कौन पहनता है दिखाने का, मैंने कहा नहीं नहीं हम तो वाइट में मल्टी कलर थे।
अच्छा।
तो मैंने ट्रे अब कैसे जाएं कैसे जाएं, तो उन्होंने कहा ट्रे, तो हमने कहा हम ट्रे वगैरह लेकर गए, और जैसे ही एंटर होने को हुए हमने कहा ये इतना फिल्मी इल्मी है मामला, मैंने भाभी को पकड़ाई और मैं ऐसे करके आई और मैं आके I just got in.
राइट
तो मम्मी मेरे बारे में बताने लगी, तो मम्मी ने एक चीज़ वहाँ जिक्र की कि इसका वहाँ हो गया था ताशकंद में, तब पूरा डिसइंटीग्रेट रशिया नहीं शायद हुआ था, और इसका वहाँ पे उसमें हुआ है था यूथ फेस्टिवल कुछ था, और इसमें जाना था ताशकंद, लेकिन हमने तो भाई नहीं भेजा कि ब्याह हो जाए तब बिटिया को भेजेंगे।
जी।
तो अब मम्मी माएँ तो इस तरह की बात करती हैं, उन्होंने बोला ख़त्म हो गई। इन्होंने, मेरी सास आई थी, उन्होंने कहा कि इन लोगों को थोड़ी देर बात करने दें। तो जब ये लोग अंदर चले गए और इन्होंने मुझसे बातचीत शुरू की तो पहली चीज़ मुझसे ये कही, तो तुम ताशकंद क्यों नहीं गई?
हम्म
तो मुझे बहुत हैरानी हुई, क्योंकि यहाँ तो हम लोग बिल्कुल वो सोच रहे थे कि, तो मैंने कहा हाँ कि सब कुछ, इनको तुम ताशकंद क्यों नहीं गई?
हम्म बिल्कुल त्यागना पड़ेगा।
तो मैंने बस एक जवाब दिया कि मम्मी ने मना कर दिया। तो उन्होंने कहा तुम्हारा मन था ना तो जाना चाहिए था, ये तो बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। तो वो एक पंक्ति में ही समझ में आ गया था कि मतलब आई I knew him, मुझे मतलब उसने एक लाइन ने ये बता दिया था कि ये लोग सब टेक्नोक्रेट्स हैं, पढ़ाकू हैं, सब हैं, लेकिन क्या मिजाज है, कैसे हैं, वो समझ में आ गया।
सोच, right.
और वो हम दोनों समझ गए कि ये दोनों ने शायद जीवन का लक्ष्य एक है, रास्ते अलग अलग पकड़े हुए हैं, और उसमें हम दोनों को एक दूसरे का बिल्कुल एक हमराही एक्चुअली बन करके ही साथ चलना है।
हम्म
और वही हुआ भी। आठ जगह ये कलेक्टर रहे, सी डी ओ रहे, एस डी एम रहे, and he made it a point कभी भी हो तो गांव में जैसे रहना है, हम लोग यहाँ पर हैं तो ये सब बहुत प्रासंगिक है। विलेज विजिट्स, एस डी एम थे, जॉइंट मजिस्ट्रेट थे, तो हम लोग के बच्चे बहुत जल्दी हुए, छोटे बच्चे थे दोनों बच्चे, शादी के तीसरे साल में दोनों बच्चे थे।
जी। क्या नाम है उनके?
अनन्या बड़ी बेटी और अद्वितीय बेटा।
जी।
और मैंने महसूस किया, हमारे सीनियर ऑफिसर्स की वाइफ्स थी, मैंने सबको देखा कि कैसे वो लोग कटे थे, और मुझे ये बड़ा विरोधाभास लगता था Nilesh.
कट जाते हैं जी, Right.
We had such accomplished and educated wives marrying bureaucrats कि वो इतनी शिक्षित थी, उन्होंने इतनी दुनिया देखी होती थी, इतने बड़े फलक से आती थी, और जहाँ जिसके लिए काम करना था उसी से कट जाती थी।
हम्म
और मैं ये ज़रूर दावे के संग कहना चाहूँगी, जिसकी पत्नी कटी पता पति कटेगा ही, क्योंकि यदि पत्नी कटी है तो पति तो काम काम कर रहा है बस, फिर फिर यानी आपका नाइन टू फाइव के बाद जो है जुड़ाव है ही नहीं, क्योंकि ये जुड़ाव गांव में रहने से नहीं होता।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
यदि कोई ग्रामीण व्यक्ति आया, कोई कहावत है, कोई आ, बोली है, आपके घर का अर्दली है, वही बात कर रहा है, आप उससे किससे बात करें, उसके दुख, ये सब उसी से जुड़ा हुआ है। It's not just about spending time in a village, it's about the whole life style कि आप कितना उस ग्रामीण जीवन शैली से या अपने जड़ों से कितना जुड़े हैं।
बिल्कुल, right.
ये मैं इसलिए बता रही हूँ, आज आपने पूछा कि इस तरह का एक सामाजिक दायित्व रहा, तो जो मैंने लोकगीतों में किया या लोकगीतों के ज़रिए जो एक चीज़ें, रिश्तों को जोड़ना, जो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी ताकत है हमारी लोक संस्कृति की, सबसे बड़ी ताकत परिवार, रिश्ते।
सरोकार, जी जी। हम्म जी। हम्म
सुन लाग दिया बिनु मंदिर मांग से नूर बिनु हो, अरे ललना वही सन सुन तिरिया गोद एक ललन बिनु हो।
जैसे दिया जिस जगह ना जलता हो तो वो खाली एक भवन है, मंदिर नहीं कहलाएगा। मंदिर में दिया जलना जरूरी है। यदि स्त्री है, सौभाग्य है, तो फिर सेनूर होना चाहिए, और यदि तिरिया कहलाती हो तो गोद में ललना तो होना चाहिए, ललनी शिशु होना चाहिए। उसके बाद वो कामना कर रही है शिशु होने की, तो कहती है,
बड़ बड़ पैया जतनवा उपचरवा जतनवा अरे भईलुन हो, अरे ललना जब ले राम जी के कृपा भइल त ललना जनमई हो के ललना।
बहुत सारे उपाय कर लिए, बड़े उपचार और जतन कर लिए, कृपा जब राम की हुई तो ललना का जन्म हुआ। लंबा सोहर है, इसमें कमाल का जो अंतरा मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, जिसकी वजह से इतना मुझे ये सीखने वाला एक इतना शक्तिशाली एक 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 नज़ीर दिखती है कि हमारे पूर्वजों में क्या सोच हमारे एंसेस्टर्स की थी कि वो गाने के बहाने क्या शिक्षा दे के जाते थे। माँ कहती है बेटा पैदा हो गया, उसके बाद कहती है,
अरे पुतवा को देबो मैं देसवा की सेउआ में देसवा की सेउआ में हो, अरे पुतवा को देबो मैं देसवा की सेउआ में देसवा की सेउआ में हो,
वाह
अगली पंक्ति में क्यों
के ललना बाढ़ हुई है, के ललना बाढ़ हुई है, देसवा के काम आई है, जन्म हमार सुफल हुई है हो, के ललना बाढ़ हुई है, देसवा के काम आई है, जन्म हमार सुफल हुई है हो।
वाह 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 वाह,
मेरा बालक जिस दिन बड़ा होकर देश के काम आएगा उस दिन उसको जन्म देने पे अपना जीवन सार्थक मानूंगी।
बड़ा मेरा जीवन,
कितना पुराना भोजपुरी का सोहर है, और ये दिखाता है कि हमारे यहाँ मतलब माएँ क्या सोचकर बच्चों को जन्म देती थी।
वाह
जब आज की तारीख में आप सोचते हैं कि कैसे फौज में बच्चों को भेज देती माएँ,
जी,
खुशी खुशी मेरा लड़का जाएगा, परिणाम की चिंता नहीं, ये देश की सेवा के लिए जाएगा। ऐसे में हमको मिलता है इतना पुराना एक सोहर जिसमें एक माँ कह रही है, शायद उसका मतलब सेना से न रहा होगा, देश का काम तो किसी भी तरह कर सकता है ना आदमी, बड़े बड़े पुल बना के, बांध बन के, अच्छा चिकित्सक बन के, अच्छा किसान बन के, ललना बाढ़ हुई है देशवा के काम ही है जन्म, छोटा बच्चा उसको लेके माँ की मंगल कामना है। ये जो स्वस्थ कामना है, ये जो मंगल कामना है एक शिशु के जन्म होने पे कि ये बेटा ऐसा हो, मनाते तो सब हैं, गीतों के द्वारा मनाया गया।
वाह वाह वाह।
आप आने वाली थी और मुझे अपना लिखा कुछ याद आ रहा था। यूँ तो प्रेमी
आओ, बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> याद है?
मुझ कई लोगों को आश्चर्य होता है।
हाँ।
अभी मैं ही किसी को बता रही थी कल परसों, तो उनका नहीं नहीं गांव कनेक्शन वाले neelesh misra.
अच्छा।
हमने कहा यस, इनफैक्ट वो मैंने तो पहली बार मेरी मुलाकात मुलाकात क्या मतलब ऐसा परिचय इसी से हुआ कि मैंने जो इस तरह से किया कि वो बड़ा कामयाब गाना हुआ और वो आप ही ने लिखा था।
<laughs> जी, साथ में काम आ, किया सॉर्ट ऑफ। जी जी, दिल मेरा मुफ्त का।
जी।
जी जी हाँ। तो वो मेरे लिए भी नया था क्योंकि एक मैं भी एक वक्त तक एक इमेज ट्रैप में फंस गया था कि ये सिर्फ ये रोमांटिक ये जादू है नशा लिखते हैं, और तो वो अच्छा एक्सपेरिमेंट था मेरे लिए। I really enjoyed writing it. फिर मैंने सुना कि आपकी आवाज़ में तो it was really really I I I loved it. तो आ, आ, कितनी सारी बातें करनी है आपसे, कहाँ से शुरू करूँ? आ, संगीत आ, और आपका जो रिश्ता रहा है वो और कई लेवल्स पे रहा है। एक तो ये फिल्म, फोक वगैरह। फोक music से आपकी पहली पहचान कहाँ कैसे शुरू हुई और कैसे शौक हुआ?
आ, मुझे लगता है जैसे
हवाओं में था।
मुझे लगता है कि कह सकते हैं जहाँ परवरिश हुई उन जगहों की मिट्टी में तो हवाओं में था।
जी बिल्कुल।
आ, मिर्ज़ापुर में मतलब मैंने मेरा जन्म कन्नौज में हुआ, लेकिन आ, जो बचपन बीता पहले सात साल बचपन के जो सबसे जो जहाँ खेली जिनकी धूल मिट्टी में, वो मिर्ज़ापुर, विंध्यवासिनी माँ की धरती, गंगा के किनारे, गंगा किनारे घर था।
अच्छा। जी। अच्छा। जी।
वहाँ पे बोली जो वहाँ बोली जाती थी वो अवधी है मिर्ज़ापुर में।
जी। जी।
तो वहाँ पे पूरब अंग की जो गायकी है, क्योंकि उस ज़माने में विंध्यवासिनी माँ की वजह से बनारस से कलाकार साल में दो बार आते ही आते थे।
अच्छा।
गुदाई महाराज जी, सितारा देवी जी, हमारे गुरु अप्पा जी और किशन महाराज जी, सभी लोग।
हम्म हम्म। जी। जी।
और वहाँ पे उत्सव होता था विंध्याचल महोत्सव का और कजरी महोत्सव, तो दो दो तीन तीन दिन रहते थे।
हम्म
तो पहली बार जो एक सुनना, देखना और एक गाना ख़ास तौर पे अपने, चूँकि सब मुझसे पूछते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है डिफाइन करना कि पहला गाना क्या सुना होगा, लेकिन सूरज मुख ना जइब ना जइबे कि हाय राम बिंदिया के रंग उड़ा जाए।
हम्म। हाँ।
तो ये मैं गाती थी, माँ बताती है कि बचपन से ये गाना गाती थी। और ये बाद में मेरे को समझ में आया और जो लोगों से सुना कि सिद्धेश्वरी देवी जी का गाया हुआ बड़ा पुराना दादरा था और जो कि बनारस में बड़ा मशहूर था भैरवी में।
हम्म।
तो मुझे लगता है बनारस का असर वहाँ पर उस समय था।
वहाँ पर सुनते रहे। और फिर हमारे यहाँ ताई जी वगैरह हमारी बहुत अच्छा गाती थी, ढोलक वोलक खूब बजा के, दो ताई जी और दोनों कमाल का गाती थी।
अच्छा। अच्छा।
तो उनको लेके जो जिसको आप घरेलू संगीत कह सकते हैं, लेकिन उस घरेलू संगीत में मुझे कमाल का आकर्षण दिखता था।
जी जी हाँ।
और वो एक कह लीजिए कि उसका वज़न आ, मुझे शायद उस दौर में भी बहुत समझ में आता था, क्योंकि आ, मैं मुझे याद नहीं कोई छोटी बच्चियां उस समय ताई जी लोग के पास बैठती हूँ, सब भागती थी, लेकिन मैं बैठती थी।
जी।
तो I think वो फैमिली से मैं कहूँगी संस्कार।
राइट। क्या उम्र रही होगी आपकी तब?
सात साल छः साल।
राइट। ये जो घरानों की परंपरा और जो खूबसूरती है भारत की, जो उस और उसका एक टफ डिसिप्लिन है और एक एक प्रोसेस है जो अब शायद कमज़ोर पड़ रहा है, पर उसके उसमें थोड़ा अगर आप कैसा कैसा होता है एक एक शिष्या होना और सीखना, उसका एक डिसिप्लिन, एक रिगर।
बड़ा खूबसूरत सवाल पूछा है नीलेश, बहुत अच्छा। मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि <clears throat> मेरी खुद की तालीम तीन अलग अलग घरानों में हुई।
जी।
जो मेरी शुरुआती तालीम थी वो रामपुर घराने में हुई, क्लासिकल में, और उस्ताद शुजात हुसैन खान साहब थे, और रामपुर सहसवान जो घराना है मुश्ताक हुसैन खान साहब के नाती थे, और दस बरस की थी उन्हीं से ही सीखना शुरू किया, और पाँच साल उन्होंने बहुत अच्छे से सिखाया।
जी। जी।
तो पहली चीज़, अब हम लोगों के जैसे वो दौर था कि भाई लड़कियां जो हैं जब सीखती थीं तो भाई वो एक ये गाने का तरीका, this was a very feminine and girlish trend की भाई लड़कियां हैं तो ऐसे ही बैठेंगी।
जी। हाँ। right right.
नहीं नहीं, इन चीज़ों का मतलब मैं इसलिए बता रही हूँ, बॉडी लैंग्वेज का बड़ा आप समझ रहे हैं।
जी। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
और वो कि भाई मैंने हमेशा देखा था लड़कियां तो वो इस तरह से, तो वो हमेशा उन्होंने कहा भाई ये क्या है, और उन्होंने हमसे कहा कि यदि गाना सीखना है तो आपको इसमें पूरे पद्मासन में अपना पद्मासन क्या आलती पालती मार के, और इतना डांटते थे यदि ज़रा भी रीढ़ की हड्डी हाँ कि बिल्कुल कि सुर निकलेगा ही नहीं।
हाँ। हाँ। जी। जी। अच्छा।
तो जब मैं लोगों को पता है योगों की योग की बात करते हुए देखती हूँ तो मुझे लगता है कि जिसने शास्त्रीय संगीत के अच्छे गुरु से तालीम ली है तो तो योगासन उस घड़ी से कर रहा है जब से उसने सीखना शुरू किया।
हाँ। जी। <chuckles>
जो आज आ, सांस पे नियंत्रण की बात करते हैं, अनुलोम विलोम, वो सब तो शास्त्रीय संगीत में सब कुछ है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आलथी पालथी मार के पहली बात तो बैठना, और जब मंच पे भी गाना है तो भी एक कि ऐसे ही कोई बैठेगा तो क्या गाना बजाना होगा, तो तेवर और एक अनुशासन मंच का कि कलाकार बैठा है तो वो जैसे कि वो एक कुछ कहने के लिए बैठा है तो आपकी सतर्क मुद्रा एक होनी चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
वो दस बरस में उनका इस प्रकार का, और वो हमेशा मुझसे ये कहते थे कि खो, खोल के गा, दबा के बिल्कुल ना गा, एकदम खोल के गा बिल्कुल, और एकदम पठान की तरह गा, मुझसे कहते थे पठान की तरह गा, खोल के गा अपनी आवाज़।
हम्म। हाँ। अच्छा। <laughs>
तो आ, मैं शुरू से थोड़ी सी कह सकते हैं कि आप आ, आ, क्या बोलूँ, मतलब एक खुली मनोवृत्ति की एक बच्ची थी, जहाँ बंधन नहीं थे, घर से भी नहीं था, अपने तीन भाई बहनों सबसे छोटी भी थी।
जी। हम्म।
और जब ऐसे उस्ताद मिल जाएं, गुरु मिल जाएं, तो मुझे जैसे कभी कभी लगता था मैं उनसे कहूँ कि मेरी आवाज़ जो है, मुझे लगता है, क्योंकि वो जो दौर था नीलेश, आपने तो फिल्म में काम किया है, एक बहुत प्रोजेक्टेड वॉइस क्वालिटी का दौर था, जहाँ पर कि लता जी, आशा जी बेंचमार्क थी, और नॉन फिल्मी में यदि कुछ था तो बेगम साहिबा थी, बेगम अख्तर जी थी।
जी। राइट। हम्म। जी।
तो यदि आप कुछ लाइट में गा रहे हैं तो आपसे उम्मीद की जाती थी कि भाई वो वॉइस क्वालिटी जो है वो पहला काला दूसरे काले का सा, वहीं से गाने लायक। तो मैं हमेशा कहती थी कि ये खरज का रियाज भी करती हूँ तो मेरी आवाज़ बुलंद है और वैसी नहीं है जैसी कि एक मीठी मीठी बिल्कुल तरल।
मैं मैं एग्जैक्टली इसी पे आने वाला था कि ये जो एग्जैक्टली मतलब आपने मेरा वो, क्योंकि जो एक तो है जो जो लता जी वाला स्कूल है ऑफ ऑफ सिंगिंग, और एक आपकी आवाज़ जो जिनमें कैरेक्टर है, और जिन इस तरह की आवाज़ को बहुत वक्त तक इज्जत नहीं मिली। और मैं एक एज एन आउटसाइडर कह रहा हूँ, और आउटसाइडर भी हूँ और कहीं ना कहीं इनसाइडर भी हूँ, और इस तरह की आवाज़ को अब हाल फिलहाल में कि, और अब यह है कि let's see let's have a voice with character, वो एक वो, वो तो तो इसमें आउट ऑफ प्लेस महसूस करती थी।
राइट, बिल्कुल बिल्कुल, राइट। मैं इनफैक्ट दूसरी बात कहना चाहती हूँ।
जी जी।
उस ज़माने में तो गूगल वगैरह था नहीं, न नेट थे, बड़े बुजुर्गों से सुनते थे।
जी जी
मैं वापस उसी पे आ रही हूँ। तो हमारे उस्ताद ने बात बोली, उन्होंने कहा किसने कहा तुमसे, तुम अपनी आवाज़, उन्होंने कहा कि दरअसल ये सारा जो फिल्मी गानों को देख करके राय बनाने का चलन है, ये कुछ सालों का है।
जी। हाँ। हम्म।
पुराने जितनी गवैयाँ थी, जितनी गाने वालियाँ थी, उन सब की आप आवाज़ों को देखें।
बिल्कुल।
और वो मुझसे फयाज़ खान साहब, उस्ताद फयाज़ खान साहब का देते कि तो उनका खरज आप देखिए, उनका स्केल देखें, या रसूलन बाई जी का आप यदि सुर देखें, या जितनी भी जितनी आप बड़ी मोती बाई, जिनका जिनकी भी रिकॉर्डिंग्स है, सब काली चार से, सिद्धेश्वरी देवी जी, सब वहीं से गाती थी।
जी। राइट।
और वो कहने लगे कि ये तो सबका सबका वही सुर है, तुमको बेंचमार्क वो क्या लगता है।
हम्म।
अब जो आप देखिए उस समय आ, आप जब आगे बढ़ रहे होते हैं या आप आंखें खोल करके आसपास चीज़ों को समझ रहे होते हैं, तो संगीत की जो एक बुनियादी लोगों को समझ थी वो बहुत कुछ फिल्म संगीत थी। सत्तर का दौर तो वही था, अस्सी का दौर। उसके बाद लोगों ने, मेरे ख्याल में मेहदी हसन साहब आए हैं बेगम साहिबा के बाद, तो लोगों ने नॉन फिल्मी and then you know things started happening. मुझे लगता है कि पहली बार फिल्मों में रेशमा जी का जब गाना हीरो में आया, तब लोगों ने कहीं ना कहीं पे एक, हाँ, कि एक अलग, अदरवाइज उषा उथुप थी जो कि रॉक पॉप में गाती थी, लेकिन एक खांटी आवाज़ से इश्क हो सकता है लोगों को।
हम्म। लंबी जुदाई। राइट। हम्म।
ये बेगम अख्तर जी के बाद शायद रेशमा जी की वॉइस में फिल्म की बात कर रही हूँ।
जी।
और तब जब वो मुझसे कहते थे कि आवाज़ तो जितनी पुराने गाने वालियों को दो, ये आवाज़ तो बड़े नसीब से मिलती है, ऐसी आवाज़ के लिए लोग तरसते हैं। तो वो एक कह ले, उन्होंने एक मुझसे कहा कि इस पे ही आप काम करें, तो वो ना करें बिल्कुल।
हम्म। काम करें, कुछ और बनने की कोशिश ना करें। हाँ हाँ बिल्कुल।
तो वो समझिए रामपुर घराने की हमारी तालीम हुई। फिर वो चले गए वापस रामपुर और उनका ट्रांसफ़र हो गया, बल्कि उन्होंने खुद ऑप्ट किया पारिवारिक परिस्थितियों कारण।
हम्म। हम्म।
तो राहत अली खान साहब, उनसे चूंकि संगीत की समझ होने लगी, उस्ताद रेडियो के थे तो गोरख रेडियो जाना होता था, और खान साहब, हम मैं उनको खान साहब बोलती हूँ, राहत अली खान साहब पटियाला घराने की तालीम थी, इसलिए घराने पे आ रही हूँ।
अच्छा। जी जी।
पटियाला घराने की तालीम थी और वो अपना आदर्श बरकत अली, उस्ताद बरकत अली खान साहब को ही, बड़े गुलाम अली खान साहब को मानते थे।
अच्छा। हाँ।
और आप कह सकते हैं कि मैं बिल्कुल बस मैंने सोच लिया था कि ज़िंदगी अब पूरी मेरी होगी तब जब उनसे सीखूंगी।
हाँ।
और मैं घर में मैंने कहना शुरू किया उनसे सीखना।
हम्म।
तो I am sorry, ये बड़ा तुम्हारा लंबा होने वाला है, तो तुम अपना भाई एडिट करना, वो तुम्हारा काम है, but I am going on and on, क्योंकि
नहीं नहीं, not at all, don't worry, it's a slow interview. <laughs> Ji.
पता है क्या है, वो एक इतने बड़े आर्टिस्ट थे हिंदुस्तान के कि he didn't get his due.
He didn't get his due.
और शायद इसी कारण से मुझे लगता कहीं ऊपर वाले ने ऐसा कर्म किया कि उन्होंने दो ही शागिर्द बनाए। अब वो दो शागिर्द जहाँ भी गाते हैं बजाते हैं तो पहले उनका नाम लेते हैं फिर गाते हैं। मैं हूँ दिलेर मेहंदी।
हाँ
घराने की बात प्यारी, चूँकि बहुत कुछ फिर उसके बाद किया कराया। जब अट्ठानवे में अप्पा जी से सीखना शुरू किया तो जी, तो अप्पा जी एक बार भातखंडे में जब मैं वहाँ से, जब हमारे पिताजी का ट्रांसफ़र हो गया गोरखपुर से Lucknow, और फिर वो बलरामपुर हॉस्पिटल में यहाँ पर आ गए, हमने भातखंडे में एडमिशन ले लिया।
जी। गिरिजा देवी जी से। जी। Lucknow. जी
उसी में एट्थ ईयर जब मैंने क्लासिकल में मैंने निपुण में टॉप किया था और वहाँ के भी इंटरनल कंपटीशन में फर्स्ट आई।
जी।
तो बड़ी सुंदर एक वहाँ पे परंपरा थी कि जो फर्स्ट आएगा उसके भी प्रस्तुति होगी और गायन विधा में भी हिंदुस्तान का एक, एक जो सबसे बड़ी शख्सियत है वो गाएंगी।
हम्म।
उसी में अप्पा जी का, यानी हमारे गुरु गिरजा देवी जी का कार्यक्रम था।
हाँ।
तो मैंने गाया, पच्चीस तीस मिनट का मेरा प्रेजेंटेशन था। फिर अप्पा जी जब जाने लगे तो तो मतलब उनसे तो उनका तो चेहरा सामने आते ही लगता है कि साक्षात ऐसे देख लिया संगीत को बैठे हुए, ऊपर से नीचे तक बैठ कर एकदम पूरी उनकी भूरी भूरी आंखें और गोल्डन साड़ी पहनी हुई थी उन्होंने। कहा कि, तो उन्होंने प्रिंसिपल थे सुरेंद्र पंडित सुरेंद्र शंकर अवस्थी जी, उन्होंने मिलवाया कि ये मालिनी यह गावत नहीं, उनसे बनारसी में बतियाते थे, अपन आए हम सुन ली है, आवाज़ बढ़िया हो।
जी।
तो बोले इनका भेजा वो I T C, उस समय I T C Calcutta में, और वो सिखा रही थी music, वहीं से आई थी गाने I T C.
अच्छा।
बोले यही यही तरह के आवाज़, जवारीदार आवाज़ की ज़रूरत हो, लड़कियन की आवाज़ नहीं हो ऐसा, तो चलबू संगे।
हम्म।
तो माँ ने तुरंत बताया इसकी तो शादी है दो महीने बाद।
हाँ।
I was already engaged by that time.
right Right.
तो हमें ये लगा कि अरे अप्पा जी ने आज कहा, और एक गुरु को जिसके लिए सपना सोचती थी और वो कह रही, और बहुत मतलब हम बता नहीं सकते, उस तकलीफ को हम बयान नहीं कर सकते।
हम्म। राइट। हम्म।
लेकिन जब मैं हस्बैंड की पोस्टिंग हुई बनारस, नवरात्र के दिन थे, अयोध्या में फैज़ाबाद डी एम थे, वहाँ से बनारस, तो मैंने इनसे कहा कि बाबू ये तो माँ ने, विंध्यवासिनी माँ ने मेरे लिए भेजा है बनारस तुम्हें, ये मैंने इतने श्रद्धा से मांगा था और एक चीज़ मेरे पास आके जैसे मुंह से ले ली गई हो कि गुरु मांगे शागिर्द को, और मैं बस उनके पास गई, हमने कहा अप्पा बस अपना लें। अप्पा जी ने फिर बनारस घराने की जो तालीम दी, और फिर उससे अब जब मुझे बोलते हैं पूरा बंग की घराने की आप गायिका हैं, मेरे लिए हमेशा इंट्रोड्यूस किया जाता है। अप्पा जी ने गंडा बांधा, बीस साल में अप्पा जी से सीखी। तो उसमें अभी बड़े मज़ेदार बात है, जब मैं प्रोग्राम करती हूँ तो एक दो कला समीक्षक हैं, तो उन्होंने कहा आप जब गाती हैं तो आपके पुराने उस्तादों की भी तालीम दिखती है उस ठुमरी में, और दिखती है।
हाँ।
तो मैंने कहा कि वो रहेगा, वो तो नहीं जाता, गुरु की चीज़ें कभी नहीं जाती हैं। और मुझे लगता है कि किसी भी गुरु से जब आप कोई चीज़ लेते हैं, हमारी उस्ताद तो ज़िंदगी भर ये बात कहती रही कि मेरी कार्बन कॉपी तो बनने की कोशिश ना करना, हमें तुम्हें सुनेगा कौन।
हम्म। <laughs> सही बात, बिल्कुल सही बात।
सबसे कहती थी कि हमने भी जिनसे सीखा, अपनी बात जब तक होगी नहीं तो कौन किसको सीखने आएगा।
हम्म।
और दूसरा इस मामले में कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि संगीत तो खुलापन है, आप जितना देखें, सीखें, सुनें और फिर करें वही जो आपको ठीक लगता है।
हम्म।
लेकिन ये चीज़ें तब ठीक हैं जब आपने कम से कम एक रास्ते पे चल लिया हो, फिर आपको किस रास्ते पे चलना हो आप तय कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन पहले ही रास्ते में यदि आपको सात आठ रास्ते दिखने हैं तो आप भटकेंगे।
हम्म।
यदि मैं किसी को बताऊं कि बिना कुछ मिलेगा इसकी कामना किए हुए मैं सिर्फ एक रास्ते पे चींटी की तरह चलती रही हूँ, कि कुछ मिलेगा, जो कहते हैं कि कर्मण्येवाधिकारस्ते।
बिल्कुल। हम्म।
तो मैंने तो सो मेरी मैंने बताया, मेरी माँ कहती थी अभी हो गया, डन, you are there, अब तुमको तो वो नहीं होना चाहिए, सब हो गया।
<laughs> राइट।
एंड उसके बाद to take a sabbatical by your own choice, जहाँ कोई आपको रोक नहीं रहा, कोई टोक नहीं रहा, और एक आप सेकेंड सीट थर्ड सीट ले लेते हैं और आपको लगता है कि this is it, अब कुछ हो भी नहीं सकता।
हम्म।
और इतना सीखने के बाद फिर आप उस विद्या को किस तरह से प्रयोग में लाएं और फिर सीखें और फिर ये सोचें कि नहीं नहीं ये इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि मुझे सीखना है। आजकल तो पंद्रह साल का बच्चा भी आपसे सीखने दिया रहा है, तो उसका आउटकम चाहिए उसको, how where it is going to lead, इसका आउटकम क्या होगा, ये हम कहाँ इसका कहाँ गाएंगे, सी डी कब, रेडियो कब, सो it's ये कहाँ आएगा, कौन सुनेगा, ताली कब बजेगी, तारीफ कब होगी।
जी। हम्म। राइट। ये कहाँ आएगा? <laughs> राइट।
तो मुझे मालूम है कि उस यात्रा पे ऐसा नहीं लोग चल भी रहे हैं, लेकिन शायद हम लोग, मैं और मेरे साथ के बहुत सारे लोग भी होंगे जो उस पीढ़ी के हैं जहाँ पर मानते थे कि बड़ा मकाम तय करना तो they can never be a shortcut.
बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल। मैं वापस आपकी जो शादी हुई वहाँ तक जाना चाहूँगा।
जी जी,
ये एक ये जो यूनिवर्सल इमोशन है जो हम पुरुष नहीं समझ सकते हैं कभी, एक लड़की को एक नए परिवार, एक नई दुनिया में अपनी दुनिया छोड़कर जाना, उसको अपनाना और वहाँ रोज़ अपने आप को साबित करना, रोज़, आ, वो कैसा था?
जो कुछ आपने कहा उससे कुछ भी अलग नहीं, क्योंकि एक परंपरागत परिवार से बहुत परंपरागत परिवार में गई थी।
जी।
दोनों चीज पर बस पॉजिटिव बात दोनों जगह ये थी कि बहुत मन सबके खुले हुए थे, जैसे मेरे मायके का वैसे ससुराल का। लेकिन शादी की नई शादी में जो नई संस्कृति, नए परिवार के सोच में सामंजस्य बैठाने में जो किसी भी बहू को आएंगी, मैं कहूँगी जो शनय शनय होता है वो मेरे साथ भी हुआ, स्वाभाविक था।
जी। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म।
जैसे कि मसलन आप ये सोचें कि मेरे लिए खुद सोचना मुश्किल था कि मैं यहाँ रियाज कैसे करूँ, कोई मना नहीं करता था, लेकिन खुद लगता था कैसे कभी, क्योंकि इनके लिए उन्होंने देखा ही नहीं।
हम्म।
खुद लगता था कि यहाँ पे कोई तबला बजाने आए, पापा को, पापा जी को कैसा लगेगा, अम्मा को कैसा, शायद मैं ज़्यादा सोचती थी। And they were also good, और अपने समय से इतना ज़्यादा उनकी, मैंने कहा कि उदार थे कि मुझे लगता था कि मैं क्या बोलूँ खुद।
जी।
और एक नीलेश, इस बात से उस बात का कोई मतलब नहीं, लेकिन चूंकि तुम्हारा स्लो इंटरव्यू है और चूंकि एक औरत की जर्नी की बात हो रही है, तो मैं ज़रूर एक बात और बताऊंगी कि
जी। हम्म।
मेरा रिकॉर्ड रहा है, अनलेस ऐसा शहर है जहाँ अगले दिन फ्लाइट पकड़नी है,
जी।
मेरा ये रिकॉर्ड रहा है, आज बीस साल हो गए, पैंतीस साल गा रही हूँ। मैं कार्यक्रम करने के बाद उस शहर में नहीं रुकी हूँ, रात में ही चल देती हूँ, सारी यात्राएं रात में करती हूँ आज तक, आज तक, unless and until it is Bhopal, unless it, it is Indore, it is Raipur, Bombay और रांची, जहाँ पे आपको पता ही है कि भाई अगले दिन फ्लाइट है।
अच्छा। राइट।
बट जितनी भी हमारी यदि सात आठ घंटे, मतलब यदि सहारनपुर भी मैं गई हूँ तो मैं दिल्ली जाकर फ्लाइट नहीं, रात ही में चलना है मुझे। और वो सिर्फ इसलिए कि मैं सुबह अवनीश को ऑफिस जाने से पहले मिल पाऊँ और बच्चे स्कूल जाएं तो उसके पहले मैं घर पे हूँ।
हाँ, वाह,
तो वो चीज़ों को खुद समझते हुए, मैंने जैसे कहा कि जो रिश्तों से आप प्रेम करते हैं वहाँ पे आप सर्वस्व न्यौछावर करते हैं without realising you are doing it.
Right,
I think वो तो मेरी बहन ने कहा गाओ, तो जो गाने के संग जो निकला गुबार, उसने कहीं ना कहीं पे कि नहीं, कला को मंच भी चाहिए और वो मंच घर नहीं हो सकता, वो मंच सामने लाइव श्रोताओं की का होगा, जो सामने आपको एसेस करें as a third person, not as who you are.
प्रवाह जी। हम्म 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 right.
And <laughs> फिर चीज़ें बहुत, उसके बाद भी बहुत सब कुछ होता रहा। It's a long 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 journey.
अरे कैसे खेलन जैबू सावन मा कजरिया, बदरिया घेरी आई नंदी।
भाभी कहती है अकेले कैसे जाओगी, और वो कहती ननद
हम तो खेले जाए भौजी कजरिया, बदरिया चाहे बरसे भौजी।
आज चाहे परसे चाहे जोर हम जाएंगे।
<laughs> हम्म हम्म राइट
ये गाने में दिख रहा है कि वो अकेले यानी जाती थी, ननद भाभी टोक रही जो आज भी करेगी।
जी।
They're all very contemporary.
हम्म
भाई आज भी कोई भी कहेगा अकेले क्यों जा रही है, और आज भी लड़कियां अड़ती हैं, उस जमाने में भी लड़ी नहीं, हम तो जरूर जाएंगे।
हम्म हम्म
तू तो जात हऊ अकेली, केहू संग ना सहेली, अरे गुंडा रोक लई है तोहरी डगरिया, बदरिया घेरी आई नंदी।
<laughs>
ये सब आज भी है, ये पहले भी था।
जी जी।
कौन सभ्य समझदार जिम्मेदार भाभी है तो ननद को नहीं रोकेगी, और उसका मचलना भी सही है।
हम्म हम्म
आज़ादी लड़कियों की थी नहीं तो त्योहार कहाँ से आते, इतने झूला झूल झूला झूला के गाने कहाँ से आते, लड़कियां इतने झूला झूल रही हैं, वो कहाँ झूला झूलती थी भैया, एकांत में झूलती थी कि सारे गाने प्रकृति पर हैं।
हम्म हम्म राइट
तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि समझने में, प्रेम के गाने देख लीजिए, श्रृंगार के गाने देख लीजिए, कहाँ से आ गए।
जी। हम्म
यदि बंधन था तो प्रेम के गाने सारे कैसे आए।
हम्म बिल्कुल
और मैं आपको एक गाना बता रही हूँ, आप तो चूंकि लिखते हो और बैठे बैठे अब तो निकल चली कहाँ कहाँ के गाने याद आ रहे हैं।
जी। <laughs> हाँ।
लोग कहते हैं कि ये आजकल मॉडर्न वुमेन है भाई, जो प्रपोज करती हैं लड़कों को आगे बढ़ कर के, और women empowered women are you know such.
हम्म
पहले की हमारी लड़कियां कितनी मजबूत थीं, सशक्त थीं, और प्रेम के मामले में बड़ी, मैं कहूँगी आज की महिलाओं से ज़्यादा सशक्त थी।
हम्म जी हम्म
एक गाना है, कितना पुराना लोकगीत,
जी
शब्दों से खाली भाव का अनुमान लगा सकते हैं।
मैं चंपे की कलिया रे पिया फूल गुलाब तुम, मैं चंपे की कलिया रे पिया फूल गुलाब तुम, मैं जंगल की हिरनी रे, मैं जंगल की हिरनी रे पिया तुम छतरी के पूत, मैं जंगल की हिरनी रे पिया तुम छतरी के पूत, उठाया बान मारत काहे नाही रे, मैं चंपे की कलिया रे पिया फूल गुलाब तुम।
वाह। वाह। <laughs> वाह।
मैं जंगल की हिरनी हूँ और तुम तो छतरी के पुत हो, बाण चलाते क्यों नहीं हो, मेरा शिकार करते क्यों नहीं हो?
हाँ। <laughs>
ये गीत है, आगे सुनिए।
जी।
मैं मैं जंग मैं जलमा मैं जलमा तड़पत मछली रे पिया तुम पिया मल्लाह मछुआ के पूत, पूत पिया तुम पिया मछुआ के पूत।
देखिए लोग कहते हैं कि जाति वर्गीकरण हमारे यहाँ था, ये देखिए एक ही गाने में अपने प्रेमी को उसने कहीं छतरी बता दिया और कहीं कह रही है तो तुम तो मल्लाह के पुत्र हो, क्योंकि वो अपने से जोड़ रही रिश्ता।
हम्म हम्म आ, मल्लाह के जी। हम्म
मैं जलमा तलफत मछली रे पिया तुम मछुआ के पून, उठाए जाल काहे फेंकत नाही हो, मैं चंपे की कलिया रे पिया फूल गुलाब तुम।
वाह। हम्म वाह।
मैं जल में तड़पती हुई मछली हूँ और तुम यदि जाल क्यों नहीं, मैं तो फंसने को तैयार हूँ, डाल तो फेंको।
जाल क्यों नहीं फेंक रहे हो? <laughs>
ये देखिए कौन कहता है कि ये प्रेम का ऐसा सशक्त प्रेमालाप आज भी लड़कियां नहीं लिख पाएंगी कि दिस is called आज की लिंगों में प्रपोज करना, this is that.
हम्म हम्म हाँ राइट, हाँ बिल्कुल।
तो मैं तो हमेशा बहुत इसको, मैंने ऐसे गाने ढूंढे भी हैं, निकाले हैं, और हमेशा चाहा भी है कि ये एक लोगों की जो सोच है अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि वो पीढ़ी अब घर में साथ नहीं रह रही है जो ढोलक बजाती थी, जिनके घर ढोलक थी, तो हमारे जैसे लोगों का ज़िंदगी पूरी इसमें जानी ही चाहिए in sensitizing people that it's not just a song you are hearing, it's about the connect.
हम्म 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 जी।